नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में एक और अमेजिंग प्राब्लम पात्पाइंदर की बुक सही है थार्मल फिजिक्स का चेक यूर अंडरस्टैंडिंग क्वेश्चन नमबर एट तो यह एक बढ़िया क्वेश्चन है और तोड़ा सा मास बैलेंस यूज करेंगे तोड सब्सक्राइब करेंगे तो आपको तो क्या दिमार्ग में रखना है क्या क्या चीजें आपको ध्यान में रखते हुए आपको सुलुशन के लिए आगे बढ़ना है तो चलिए दिखते हैं तो क्या बोलता है नाइस पीस एट तेमपरेचर थीटा आई थीजे तो सब में रखना है अ फीजे हैं झापको तो में रखना है ध तो आफ जोडगेज आपको दिखना है अगल मेंutsक्तशन के जा आपको जात्पको धाश्न के बưởngशन के अपको बस्या एखना है और तो दा इनिशिल लेवल कि फाइन टेंपरेचर थीटा आप दा वाटर बिफूर इंटू दा वैसल ओके तो वाटर का टेंपरेचर पूछ रहा है तो यह कुश्चन देखें को भी पढ़ेगा तो थो इसमें ऐसा कुछ लिखा नहीं है कि जो आइस का टुकड़ा है ऐसा बोलत होने कुछ माला नहीं है कि आइस का कैसा है सिरेंडिकल है रेक्टैंगलर है या जस्ट किसी भी आर्बिटरी शेप का है तो स्टुडेंट्स या कोई भी जो बंदा स्वाल कर रहा है सुचन को इनिशिल थोड़ा सा कन्फीज हो सकता है बट चुकि कुश्चन में सा कुछ द तो इसके हाइड भी कुछ होगी और यह सेम मास का वाटर इसके उपर जब दिरे से डाल दिया गया तो इसकी भी कुछ हाइड हो जाएगे बाइस का टुकड़ा मैंने एजूम किया है देखे मैंने आइस को नीचे वाटर को उपर दिखाया है नहीं तो अगर आप देखें तो वाटर की डेंसिटी जो है यह ज्यादा है वाटर की डेंसिटी ज्यादा है आइस की डेंसिटी कम है आइस को आइस उपर स्रोट करेगा वाटर के बट चुकि आइस लिखा हुआ है आइस इस एफिक्स्ट तो एजूमिंग कि आइस को किसी चीज से चिपकाया हुआ होग या इस का टुकड़ा बॉटम से ही लगा हुआ रहेगा यह उपर नीचे नहीं करेगा इसके लिए आइस में नीचे दिखाया वाटर उपर यह तब बाते आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी यह तो अभी जैसे ही मैंने कोशन यह ठीक है तो अभी बोलता है कि जब फाइन देखते हैं इस क्रेशन को कैसे हमको प्रसीट करना प्रसीट करने के लिए पहला चीज आप बोला मैंने आइस को आपको इसी वेस बैसल के पड़े मोटा मोटा कर आप देखिए तो क्या गर आपकि यह आइस जो है यह पिखल रहा है औरוצर हमने डाला है इस का मास हमको मालूम है मवमने एक ओल मास दिया हुआ है तो स्याइद उसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी क्वेशन में कई सारी चीज़े देखें मैंने अज्यूम की हैं हो रहता है कुछ चीज़े हम निकाल पाएंगे कुछ चीज़ों के हमको ज़रूरत नहीं पड़ेगी बट जब हम स्वाल करेंगे एक्वेशन्स तो उन में उन चीज़ों का हमको यूज लगेगा जैसे कि एरिया बेस एरिया नहीं देखें हम चाहिए निकाल पाएंगे क्योंकि देंसिटी बगरा दिया हुआ है तो अगर मास की दरूरत पड़ती है क्योंकि हमको इसमें हीट बैलेंस भी लगानी पड़ेंगी तो हीट बैलेंस के लागए कि वाटर जितना डाल जा रहा है और आइस पिखल लाए क्यों अथा बनेगा पार्सली प्ला है मतलब जो इस वाटर की हीट थी वाटर ने हीट दिया MP3 डेल्टा टी मतलब इसपेसिट पिखेंट के टम्स में वह किवल ऑकिवल आइस को में गई मैं गई में गई बाद में आइस अगर मिल्ट हो गया पूरा फिर वाटर का टेम्प और बढ़ने लगेगा किसी एक temperature पर आके water का temperature रुकेगा तो थोड़ा सा हमारा question difficult बन जाएगा तो अगर तो यह आईस पूरी नहीं पिगलिये तो यह question हमारा थोड़ा सा relatively simple है simple मतलब तो रहरा calculation कम लगेंगे और जो questions में दिया वगरा है उसको देखके मुझे यही लग रहा है कि शायद यह आईस पुरा नहीं पिगल रहा होगा क्योंकि water का final temperature के बारे में उन्होंने कुछ नहीं बताया कि water plus ice का final temperature कितना है यह तो चलिए दिखें इसको भी तो ठीक है क मिला कि हमको यह निकालना पड़ेगा इसमें कि ice कितनी पिखल गई एक तो और ice यतनी पिखली क्या वो total पिखल गई यह पार्शली पिखली है ठीक है तो उसके लिए हमको यह h1 और h2 निकालने पड़ेंगे इनका देखिए सिधा मैं मास बरेंस लगा मास आइस उकल टो मास वाटर दिया हुआ है तो h1 और h2 में मेरा एक डिलेशन यहां से आ जाएगा अच्छा h1 प्रस टो माना है h दिया हुआ है देखिए हमको आंसर हो है h के टम्स में निकालना है तो h1 h2 भी मैं h के टम्स में निकाल लूँगा तो मेरा h2 आ गया h rho i divided by rho w plus rho i h1 आ गया है एच देखिए है यहां डेंसिटी इसकी वाटर की दो रही है तो h1 यह आईस का हाइट है देखिए है इसका है ठीक है यह निकाल लिया अब अब कुश्चन आता है बड़ा कि क्या पूरा आइस पिघल गया तो मैं एजूम करता हूं कि पूरा आइस मेल्ट हो गया ठीक है पूरा यह पूरा पिघल के यह पूरा मास ता यह पूरा पिघल के माडर में बन गया ठीक है माल लिगे है पूरा अच वन पिघल के जो वाटर बन गया उस वाटर की हाइट अच पोई अगई है देखिए मैं यह लिखा हूआ तो मैं क्या लिखूंगा है एक वन रोई इंटू एस इकल टू एच फॉर रोड़ ब्लू इंटू ए वही तो किया मैंने वाटर की आइस की हाइट एच बन थी बात में जब यह वाटर में पिखल गया तो माली जे हाइट ह हो गई तो यह मैंने मास बैरेंस लगाया है इस मेरा यह जो एक वन का एच फॉर आ गया है वही इसको ड्लिटा करेगा मतलब हच वन माइनस एच फॉर तो वही मैंने किया है वही मैंने किया है अब अगर मैं डल्टा-एच को काल्कुलेट करूं गया है है मतलब है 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 एच आइस को मैं यहां से देखिए मैंने निकाला था एच रोडबलू डिवाइब रोडबलू प्लस भाई इसको मैं यहां पर रख दूँगा तो यह आ गया वन सिंटिमीटर ठीक है इसको फिर से देख लेते देखिए मैंने क्या किया है यह की यहां है कि यहां पर लिख लेते हैं लोग य के इस का जो हाइट էर था आइस यह मना वाटर में कि आइस का हइट हएट था यह वाटर में बन गया तो का हइट माल लिए मैने ए पो घर तो तो आइस का मस, आइस का मस कितना होगा, ह 1 रो आइ इन्टु ए, इस उकल टू वाटर का मस, क्योंकि यही वाला आइस वाटर मना है, बली देंसिटी चिनर लोगी, बट मास तो सेम रहेगा, मास कही नहीं जा रहा, तो यह मैंने वही किया, यहां से मैंने ह 4 निकाल लिया, ह 4 श तो जितना यह हाइट में चेंज हुआ होगा वही डेल्टा एज बनके आएगा तो वही मैंने किया है हच वन माइने सफ़ोर कर दिया वह एच वन माइने सफ़ोर जो नए हीट बनके आई है वाट की इनिशल हाइट अच वाट जब पानी में कनवर्ट हुआ तो उसकी हाइट अगई है एच फॉर तो दोनों में डिफरेंस क्या हुआ यह हुआ हुआ डेल्टा एच होगा वही डि कि यह इस की तो जब दिविम है तो कि हाइड ज्यादा होरी जो आपकी जब आजी सब यूदुकि ऐस फॉर दियुट्वर्म पर्म्ना पूर्म कर सीमोर्ट हो गई तो यह दु Zoom होगी डिफिनट्ली 4 जो है हे qad virt Moto कम होगी क्यों कम तो ice h1 is equal to a2 rho w h4, तो definitely अगर यह density बढ़ गई तो आपको h4 कम होनी पड़ेगी, हाना, h4 आपकी h1 से कम ही होगी, कितना कम होगी, 1 cm, लेकिन कितना कम दिया हुआ है, 0.7, इसका मतलब पूरा ice convert नहीं हुआ है, कुछ ice का portion अभी ice वाली layer में ही है, इतना height, इतना heat इस water के पास नहीं था, कि यह पूरी ice को पिगला सके, यह water किसी temperature theta पे रहा होगा, जैसे इस झाइडाला ice में, तो क्या होरा देखिये, water ice पिगला है, बट ice के पिगलने से क्या होगा, इस water का जो temperature है, वो दिरे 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 कम होता जाएगा, और ice पिगलते जएगा, इस water का temperature कम होते जाएगा, ice पिघलते रहेगा, यह condition आ गई, क्योंकि जब यह ice पिघल रहा है, तो जो इसका temperature है, वो तो 0 degree है, तो अगर यह water का temperature भी पिघलते पिघलते, ice पिघलते बीच में 0 degree, यह जो ice के temperature के बराबर हो गया, theta i के बराबर हो गया, तो उस समय फिर वो heat दे यह इसी लिए आए, क्योंकि दोनों में temperature difference है, दोनों में temperature difference खतम हो गया, तो फिर यह आपको heat देना बंद कर देगा, तो simple सी बात है, यह water temperature थीटा आई पहुँच गया, तो फिर ice का temperature थीटा आई ही था, तो फिर उस समय heat का जो exchange है वो बंद हो जाएगा, तो बस यही फंट है, जो point seven आया, जो water पुरा पिगला नहीं, इस ने हमारे question को काफी आसान कर दिया, नहीं तो मेरे को फिर water का final number कितना है, वो सब चीजे लिकान ली पड़ती है, तो कुछ दिया नहीं था, इसके लिए मुझे लगाई, कि शायद ice पूरी नहीं पिगल रही होगी, तो यह च नहीं दिखाया हुआ है, कि H3 बची और यह H4 आके पानी का लेयर अड़ हो गया, H2 तो सेम रहेगा, क्योंकि H2 पानी का लेयर में कुछ नहीं हो रहा, तो वो से विल रिमेन सेम, अब ठीक है, यहाँ, इस question में देखे एक चीज़ और भी दिया नहीं है, कि water की density तो एक temperature प पे ज्यादा चेंज नहीं हो रही है, negligible changes are there in the density of water, ठीक है, तो ही H4 के लेयर वाटर के आगई, तो ही H3 के लेयर आइस की बची, तो ही यह वाला मास प्लस यह वाला मास is equal to total आइस लेयर का मास, initial वाला, मैंने यहाँ पर लिखाया, देखे, यह दिखे, अच्छा, डेल्टा पहले वाली हैट कितनी थी, H1 plus H2, बात में बात की हैट कितनी हुई, H3 plus H2 plus H4, इसको जब माइनस करेंगे, तो H1 minus H3 is equal to delta H plus H4 आजाएगा, अब यह question मन के, यह mass balance की, इसमें आप देखेंगे, तो यह आगे relation आपकी, आपको basically देखे, निकालना क्या है, H1 minus H3 निकालना है कि कितनी आइस पिखल गई, जितनी आइस पिखल गई, तब आप निकाल पाएंगे कि उस आइस की पिखलने में, कितनी हीट आइस ने ले लिए, उतनी हीट, वाटर जो उस पे पाउर किया जा रहा है, उसने वो हीट दे दी, तब भी मेरा को वाटर का temperature निकाल आएगा, क्य तो यह देखिए यह equation और एक यह equation जब आब इनको solve करेंगे तो h4 यह आ गया और h1-3 यह आ गया delta h rho w divided by rho w minus rho i अब मैंने heat balance लगा दिया है ठीक है यह जिन मैंने वह लिखा दिखिए फाइनल टमप्रेचर अब दा वाटर विल बी 0डिशी ओनली क्यों होगा 0डिशी क्योंकि आइस पूरी पिखली नहीं है जब तक आइस पूरी पिखले की नहीं तक वह वाटर का टमप्रेचर बढ़ाना चालू नहीं करेगी 0डिशी पर ही रहेगा तो मैंने वही किया heat balance लग प्रेचर भी है इस उकल टू आइस का मास जो पिखल गया इन्टू लेटेंटीट ऑफ आइस ठीक है इसको जब सॉल करेंगे रखते जाएंगे तो आपको यह equation बनके आ जाएगी तो देखें यहाँ पर क्या किया मैंने heat balance लगाया heat balance में क्या किया वाटर ने जो हीट दिया यह वाले heat यह वाटर ने heat दिया कितनी वाटर करेंब में ज्यादा था तो वाटर के मास mcp delta t लगाया मैंने और कुछ नहीं है वाटर के मास water के specific heat delta delta t इस इकल टू क्या हुआ जो यह वाले heat कहां पर utilize हुई बरफ को पिखलाने में कितनी बरफ पिखली मालिजे mi बरफ specific heat यहां पर अगर water का मास निकालना है तो आपने water का मास कितना निकला ए यह थो आपने डियेक्ट लिख दिया यहां पर water की water की height आपको यहां पर यह निकालनी पड़ेगी देखिए water की height h2 जी ना तो h2 को मैंने यह रखी है h rhoi divided by rho w plus rhoi तो यहां अगर देखेंगे तो मैं पर जाया होगा solution पढ़ाया है मैं चीज है आपको समझ में रखाए होगा करना ही जापको स्रहर कर ऑख यह तो आको अपको सिफिकल्व्ण में या तो पर अचीव प्रावलम् मुंहो क्या रहा है कि ये प्रावलम् मीuw ओके एसे हो रहा है तो अ डाले है कुछ दे वोट खल रहा है टो को अपने हीड Everywhere तेban लगाई वथा और आ गटा अलोग आपको बस देखनी ती कि बरह पुरी पावा नहीं पाव deine